नमस्कार। Gandhi Godse - ek yudh, ये एक फिल्म आई है जिसके निर्माता निर्देशक हैं राजकुमार संतोषी साहब और इसके साथ एक बहुत महत्वपूर्ण नाम जुड़ा हुआ है हिंदी के जाने माने लेखक और नाटककार असगर वजाहत साहब का। असगर वजाहत साहब बहुत वरिष्ठ लेखक हैं। जनवादी लेखक संघ, जो वामपंथी लेखकों का एक संगठन है जनवादी लेखक संघ, उससे जुड़े रहे हैं, उसके ऊंचे ऊंचे पदों पर रहे हैं, कई नाटक लिखे हैं और उनका ही एक नाटक है Gandhi at Godse dot com. इस फिल्म की शुरुआत में बताया गया है कि उस नाटक पर यह फिल्म आधारित है। फिर स्क्रिप्ट राइटर के रूप में भी असगर वजाहत साहब का नाम है और डायलॉग राइटर के नाम पे, रूप में भी असगर वजाहत साहब का नाम है। और इसीलिए शायद, वरना तो आजकल जो फिल्में बन रही हैं आप जानते हैं, दक्षिण पंथ ने खूब सारा पैसा फिल्मों में डाला हुआ है, उसको उभार देने वाली तमाम सारी फिल्में बन रही हैं और आमतौर पे फिल्मों पे मैं वीडियोस वगैरह बनाया नहीं करता, लेकिन इस फिल्म को देखकर मुझे लगा कि एक वीडियो रिव्यू बनाया जाना चाहिए। गांधी की हत्या के बाद से ही कोर्ट में जो गोडसे का लंबा बयान था, आप जानते हैं, बाद में वो किताब के रूप में छपा और अलग-अलग प्रकाशकों ने उसको छापा है, किसी ने कुछ जोड़ दिया है, किसी ने कुछ घटा दिया है। मैंने अपनी किताब उसने गांधी को क्यों मारा में उसके बारे में विस्तार से लिखा है। उस भाषण को देश भर में लगातार अलग-अलग भाषाओं में फैलाया जाता रहा और यह साबित करने की कोशिश की जाती रही कि गोडसे ने जो गांधी की हत्या की थी वो वध थी। गांधी इतने गैर जरूरी हो गए थे या इतने नुकसानदायक हो गए थे कि गोडसे के लिए उनकी हत्या करना जरूरी हो गया था। और इस तरह की बातें दक्षिणपंथी जो विचारक हैं, दक्षिणपंथी जो प्रचारक हैं, उनके द्वारा फैलाई जाती हैं। मैंने जब अपनी किताब लिखी उसने गांधी को क्यों मारा, तो इस तरह के जो सवाल थे उनका ही जवाब देने की कोशिश की थी और पाठकों ने उसको काफी पसंद किया, कई भाषाओं में अनुवाद हुआ उसका। तो मुझे उम्मीद थी कि असगर वजाहत साहब चूंकि इस फिल्म से जुड़े हुए हैं तो शायद ये फिल्म भी कम से कम सच कहेगी, गांधी के पक्ष में जाए ना जाए, लेकिन कम से कम इतिहास का जहां तक मामला है, बाकी सारी चीजें हैं, उस पर सच कहेगी। पहले फिल्म के स्ट्रक्चर पर बात। यह फिल्म दरअसल गांधी हत्या से शुरू होती है, विभाजन से शुरू होती है। विभाजन की विभीषिका के कुछ दृश्य दिखाए जाते हैं, उसके बाद गांधी हत्या होती है और उसके बाद लेखक की कल्पना आ जाती है। वो कल्पना यह है कि तीन गोलियां लगने के बावजूद गांधी मरते नहीं हैं, गांधी बच जाते हैं। फिर वो गोडसे से मिलने जाते हैं। गांधी फिर उसके बाद बिहार में किसी गांव में एक आश्रम बनाते हैं और उस आश्रम में रहते हुए वो ग्राम स्वराज का अपना आंदोलन शुरू करते हैं, जिसके चलते फिर उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। फिर वो गोडसे के साथ जेल में रहने आ जाते हैं, फिर गोडसे और गांधी के बीच की बहसें वगैरह वगैरह, इस तरह का मतलब पूरी फिल्म जो है वो लेखक और निर्देशक की कल्पना में चलती है, बीच-बीच में इतिहास के दृश्य आते रहते हैं। ये फिल्म का पूरा का पूरा स्ट्रक्चर है।
लेकिन इस, ये फिल्म अपने पूरे स्ट्रक्चर में, अपने पूरे कथ्य में, अपने पूरे फॉर्म में बेहद बेहद प्रॉब्लमेटिक फिल्म है। जैसे शुरुआत में ही ऐसा लगता है फिल्म ये दिखाना चाहती है कि गोडसे ने गांधी के हत्या की जो प्लानिंग की, वो प्लानिंग बंटवारे के बाद और 55 करोड़ वाला जो मामला था, जिस पर पहले भी मैं एक विस्तार से वीडियो बना चुका हूं, 55 करोड़ वाला मामला आने के बाद गोडसे ने गांधी को मारने का प्लान बनाया। इतिहास क्या कहता है, मैंने अपनी किताब में बहुत विस्तार से दिया है। इतिहास ये कहता है कि गांधी हत्या की योजनाएं 1943-44 से ही बननी शुरू हो गई थी। 1944 में गांधी के ऊपर एक हमला हुआ था और अगर आप कपूर कमीशन की रिपोर्ट्स डिटेल में पढ़ेंगे तो उन हत्यारों में से एक को पकड़ने वाले भिल्लारे गुरु का बयान उसमें पढ़ सकते हैं। वो बयान क्या है वो मैं आपको शब्दशः बताता हूं। भिल्लारे गुरु जी बताते हैं, 19-20 लोग दिन भर गांधी विरोधी नारे लगा रहे थे। तब बातें करने के लिए नाथूराम गोडसे को गांधी जी ने बुलाया। गोडसे ने मिलने से इंकार कर दिया। शाम को गांधी जी की प्रार्थना सभा हुई। तब नेहरू शर्ट, पाजामा और जैकेट पहना हुआ एक युवक गांधी विरोधी नारे लगाता हुआ जैकेट की जेब से जाम्भिया यानी कि छुरा निकालकर गांधी जी की ओर लपका। मैंने और मणिशंकर पुरोहित ने उसे पकड़कर छुरा अपने कब्जे में ले लिया और उसे जमीन पर पटक दिया। गांधी जी ने उन्हें रोका और हमलावर से बुरा व्यवहार न करने को कहा। उन्होंने नाथूराम से 8 दिन साथ रहने के लिए कहा, लेकिन उसने मना कर दिया। गांधी जी ने उसके बाद उसे जाने दिया। पुणे से आने वाले युवकों के समूह में विष्णु करकरे, दिगंबर भड़गे, गोपाल गोडसे भी शामिल थे। ये सारे वो लोग हैं जो बाद में गांधी हत्या के आरोपी बने। इसके अलावा भी गांधी हत्या के पहले 5 बार उन पर जानलेवा हमला हुआ था, 2 और बार हमला हुआ था, उसको छोड़ दें। भारत लौटने के बाद 5 बार उनके ऊपर जानलेवा हमला हुआ था। 20 जनवरी का भी एक हमला हुआ था जिसमें मदन लाल पाहवा ने बम फेंका था, गांधी जी उसमें बच गए थे। और इस तरह से अगर आप देखेंगे तो ये 7वां हमला था हिंदुस्तान के अंदर जिसमें गांधी जी की हत्या हुई। और विभाजन की बात आने से, 55 करोड़ की बात आने से बहुत पहले से गोडसे और उसके साथी गांधी हत्या की योजना बना रहे थे। गोडसे को जस्टिफाई करने के लिए अक्सर यह कहा जाता है कि विभाजन के बाद जिस तरह की हिंसा हुई उससे नाथूराम गोडसे बहुत व्यथित था। 55 करोड़ रुपए जैसे पाकिस्तान को दे दिए गए, गोडसे बहुत व्यथित था। अगर तारीखें आप देखें और प्लानिंग देखें अगर आप, तो आपके समझ में आता है कि यह भी एक झूठ है। थोड़ा डिटेलिंग में आपको करता हूं। 12 जनवरी को गांधी जी ने अपने अनशन की घोषणा की थी। मंगलवार का दिन था। उस दिन गांधी जी मौन व्रत रखते थे। ये भी अगर आप उस फिल्म को देखेंगे तो उस दिन माउंटबेटन के साथ गांधी बात करते हुए दिखाई देते हैं। गांधी जी का उस दिन मौन व्रत था। अगर थोड़ा सा इतिहास पलट के देख लिया होता जल्दीबाजी की जगह पे तो मालूम हो जाता कि गांधी जी का उस दिन मौन व्रत था। तो 12 जनवरी को गांधी जी ने घोषणा की थी अनशन की, जिसमें कहीं भी ये सब बातें नहीं थी, 55 करोड़ वगैरह की बात नहीं थी। हुआ ये था कि उनका मिलना तय था माउंटबेटन से, वो माउंटबेटन से मिलने गए। माउंटबेटन ने बताया कि मंत्रिपरिषद ने फैसला लिया है कि 55 करोड़ रुपए अभी पाकिस्तान को नहीं दिए जाएंगे, लेकिन विभाजन के समय यह तय हुआ था कि पाकिस्तान को 75 करोड़ रुपए जो भारतीय रिजर्व बैंक में जो पैसे रखे हुए हैं बंटवारे में उसका हिस्सा 75 करोड़ रुपए बनता है। 20 करोड़ रुपए तुरंत दे दिए गए थे और 55 करोड़ रुपए ये तय किया गया था कि पाकिस्तान जब डिमांड करेगा तो उसको दिया जाएगा। तो उन्होंने कहा कि अगर मंत्रिमंडल अपने फैसले पर अड़ा रहता है तो पूरे इंटरनेशनल समुदाय में बदनामी होगी, अगर मामला इंटरनेशनल कोर्ट में गया तो हम हारेंगे। और एक नोट लिख कर दिया था। वही नोट गांधी जी ने पटेल को दिखाया था। अगले दिन पटेल तमतमाए हुए माउंटबेटन के पास पहुंचे थे, लेकिन माउंटबेटन ने उस पूरे के पूरे नोट से केवल एक शब्द हटाया था और अपनी बात पर अड़े रहे थे, जिसके चलते उनको फैसला लेना पड़ा था। वो सब तो अलग बात है। बात तो ये है कि अगर 12 जनवरी को उन्होंने फैसला लिया था तो जो प्लानिंग थी वो 12 जनवरी के बाद होनी चाहिए थी। यहां तो 13 जनवरी को एक घटना होती है जिसमें दो अपनी जो जीवन बीमा पॉलिसीज थी वो गोडसे की पत्नी और आपटे की पत्नी के नाम ट्रांसफर करता है नाथूराम गोडसे। ये 2 साल पहले बीमा लिया गया था। ये वो स्थिति थी जिस समय न तो अखबार की ऐसी स्थिति थी कि इतना पैसा बीमा में खर्चा किया जा सके। गोडसे ने, आप जानते हैं, शादी नहीं की थी, तो बिना परिवार वाले गोडसे के लिए इनकी कोई जरूरत थी। 2 साल पहले से ये योजना बन रही थी। इसमें यह भी मैं जोड़ दूं कि Gopal Godse second world war में गया था। जब सावरकर ने सेकेंड वर्ल्ड वार में भर्ती करवाई थी तो गोपाल गोडसे भी सेकेंड वर्ल्ड वार में गया था। लौट के आने के बाद उसके बड़े भाई यानी गांधी के हत्यारे यानी नथुराम गोडसे ने उससे कहा था कि हथियार वापस मत करो, छुपा के रखो, इसकी जरूरत पड़ेगी। और ज्यों ही गांधी हत्या की योजना बनी उस हथियार को मंगवाया गया। अगर 12 जनवरी को अनशन की घोषणा, जिस समय 55 करोड़ की कोई बात रेडियो पे आई ही नहीं थी, रेडियो पे यह बात एक दो दिन बाद आती है, अगर 55 करोड़ का मामला होता तब तो 55 करोड़ का मामला रेडियो पर आने के बाद हत्या की योजना बननी शुरू होती, लेकिन यह हत्या की योजना बहुत पहले से बनी हुई थी। बस मौके का इंतजार किया जा रहा था। यह मौका मिला और सारा कुछ कर दिया गया। 20 January को कोशिश की गई, जिसमें गोडसे ने खुद को, आपटे को, सबको बचाने की कोशिश की कि मदन लाल पाहवा फंस जाएगा, सबको ये लगेगा कि एक शरणार्थी ने बम फेंका गुस्से में आके, लेकिन वो फेल हुई और उसके बाद नाथूराम गोडसे ने खुद हत्या की। तो फिल्म अपनी शुरुआत में ही हिस्ट्री से डेविएट करती है, पहली बात तो ये। इसके अलावा इतिहास की तो इतनी गलतियां हैं कि आप कल्पना नहीं कर सकते हैं। गांधी जी अनशन के लिए लेटे हुए हैं और उनके आसपास पटेल को दिखाया गया है। अगर इतिहास में आप जाएंगे तो पटेल उस समय थे ही नहीं, पटेल उस समय सौराष्ट्र में थे, बंबई में भाषण दे रहे थे। पूरे अनशन के टाइम में पटेल वहां से अनुपस्थित हैं। इसके बाद विभाजन के जो पूरे दृश्य बनाए गए हैं उसमें गोडसे एक हीरो की तरह आता है। पुलिस वाला एक बंदे को मार रहा होता है, उस समय गोडसे उसको बचाता है और कहता है कि पाकिस्तान में इनको मुसलमानों ने मारा तो यहां तुम मारोगे। कब पहुंच गया गोडसे दिल्ली? कब शरणार्थियों को बचाने वो चला गया? कपूर कमेटी छोड़ दीजिए एक बार, गांधी हत्याकांड का एक एक जो मामला है वो रिकॉर्ड में है, हम लोगों ने वहीं से लेके गांधी हत्या पे किताबें लिखी हैं। उसमें गोडसे कब चला गया वहां बचाने के लिए, ये संतोषी साहब बताएंगे या हमारे जाने माने साहित्यकार आदरणीय असगर वजाहत साहब।
एक इंटरव्यू में राजकुमार संतोषी साहब ने कहा कि गोडसे को बोलने का मौका नहीं दिया गया। गोडसे ने अदालत में नौ घंटे का बयान दिया था। कहते हैं कि सावरकर ने वो बयान उनको लिख के दिया था और नौ घंटे गोडसे ने कोर्ट में बयान दिया था। कोई व्यक्ति जिसने ये स्वीकार कर लिया हो कि उसने हत्या की है, उसको नौ घंटे का मौका दिया गया था बयान देने के लिए, और अब तो उसको किताब के रूप में छपवाकर गली गली बांटा जाता है। मौका तो गांधी को नहीं मिला था अपने ऊपर लगाए हुए घटिया आरोपों का जवाब देने का।
पूरे फिल्म को ऐसे शेप किया गया है, इस तरह से शेप किया गया है कि गांधी केवल केवल दोषी नजर आए और गोडसे एक हीरो की तरह नजर आए। और यहां पर ही फिल्म केवल कमजोर नहीं होती है, फिल्म पूरी तरह से आपको दक्षिणपंथी पक्ष में जाकर बैठना, बैठती दिखाई देने लगती है। हालांकि बात यहां पर खत्म नहीं होती है। गांधी की हत्या का दृश्य है, जैसा होता है वैसा दृश्य है, उसमें कुछ खास नहीं है। लेकिन उस दृश्य के बाद जब गांधी को जीवित कर दिया जाता है और गांधी गोडसे से मिलने जाते हैं, तो गोडसे गांधी से जिस भाषा में बात करता है या बाकी सारे लोग जिस भाषा में गांधी से बात करते हैं, गांधी गोडसे का जो पूरा बयान है उसमें भी वो गांधी जी कहता है, लेकिन इस फिल्म में वो गांधी को तुम कहता है। गांधी के साथ जितनी बदतमीजी कर सकता है उतनी बदतमीजी करता है। और यही नहीं, गांधी और उनके साथियों को बदनाम करने के लिए एक दृश्य को तो पूरा पलट दिया गया है। दृश्य यह है कि अपने अनशन के दूसरे दिन जब नेहरू और बाकी सारे लोग उनसे मिलने आए हुए थे तो कुछ लोग नारा लगा रहे थे, मरता है तो मरने दो, गांधी हाय हाय। नेहरू भागकर जाते हैं और कहते हैं कि कौन है जो ऐसे नारे लगा रहा है, उसको सबसे पहले मुझे मारना होगा। और ये दृश्य 50 जगह कोटेड है, मैंने भी कोट किया है, तुषार गांधी ने भी कोट किया है, 50 जगह आपको मिल जाएगा। वो नारे लगाने वाले चले जाते हैं। उस समय गांधी अंदर हैं, वो मनुबेन से पूछते हैं कि क्या हुआ। मनुबेन कहती हैं कि कुछ लोग नारे लगा रहे थे। गांधी पूछते हैं कौन से नारे लगा रहे थे? उन्होंने कहा गांधी हाय हाय। फिर गांधी पूछते हैं कितने लोग थे? मनुबेन कहती हैं बहुत लोग नहीं थे, और गांधी खामोश होकर सो जाते हैं। ये दृश्य 25 किताबों में आपको मिल जाएगा, ऑथेंटिक दृश्य। लेकिन ये फिल्म क्या करती है? ये फिल्म इसको पलट देती है। ये फिल्म दिखाती है कि पीछे लोग नारे लगा रहे हैं, नेहरू कहीं बाहर निकल के नहीं जाते हैं, जब सब लोग चुपचाप उस नारे को सुन रहे हैं। और जब गांधी पूछते हैं क्या नारे लग रहे हैं, तो वो सारे लोग उनसे झूठ बोलते हैं कि गांधी जिंदाबाद के नारे लग रहे हैं। आप सोचिए, इस एक दृश्य को पलटकर उन्होंने सारे लोगों को कैसे झूठे में तब्दील कर दिया है। और अगर तब्दील किया है तो इसकी वजह क्या है? क्या वजह है कि जवाहरलाल नेहरू, आचार्य कृपलानी, मौलाना आजाद, यहां तक कि मनुबेन सबको झूठा साबित करना था? यह सोचना मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं। उसके बाद जब गांधी ठीक हो जाते हैं तो असगर वजाहत साहब एक नया दृश्य लेके आते हैं जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन की बात हो रही है। उसमें कुछ राजे रजवाड़े सनातनी लोग हैं, सामने अंबेडकर साहब हैं और गांधी बैठे हुए हैं। और सनातनी जो लोग हैं वो सारे लोग कहते हैं कि हमें संविधान की जरूरत नहीं है, अंबेडकर कहते हैं संविधान की जरूरत है, गांधी अंबेडकर का साथ देते हैं। देखने में यह दृश्य बड़ा सिंपल सा लगता है, लेकिन क्या हिंदुस्तान में संविधान की बात 30 जनवरी 1948 के बाद शुरू हुई? जिस भारत में संविधान सभा का निर्माण आजादी के पहले हो चुका था, संविधान निर्माण की प्रक्रिया आजादी के पहले शुरू करने की बात चल रही थी, इतिहास का यह कौन सा ज्ञान लेके असगर वजाहत साहब आते हैं जिसमें सनातनी सामने हैं, अंबेडकर सामने हैं और गांधी कहते हैं हाँ संविधान तो बनाना ही होगा। जैसे संविधान बनाना दो लोगों की बात थी, दो लोग बैठ के डिसाइड करते हैं और उसके बाद संविधान बनना शुरू होता है।
यही नहीं, इस घटना के बाद दिखाया जाता है कि सनातनी जो हैं या राजे महाराजे वो गांधी के खून के प्यासे हो जाते हैं। इन सब के बीच से सावरकर को गायब कर दिया जाता है। सच्चाई तो यह है कि ये जो सनातनी थे वही तो गांधी हत्या का प्रयास कर रहे थे कई सालों से। सच्चाई यह है कि ये जो सनातनी थे इन्हीं के तो प्रतिनिधि थे सावरकर। कपूर कमीशन जिनको गांधी हत्या का सबसे बड़ा षड्यंत्रकारी मानता है। सच्चाई यह है कि गोडसे अपने आप में था क्या? सावरकर का शिष्य। और कपूर कमीशन में अगर सारी गवाहियां सारा कुछ पढ़िए तो बहुत साफ समझ में आता है कि सावरकर ने सारी योजना बनाई थी। गोडसे तो सिर्फ उनका एक पान था, उनका एक मोहरा था। लेकिन इस पूरी कहानी से सावरकर को बड़ी सफाई के साथ गायब कर दिया जाता है और गोडसे को गांधी के बराबर लाकर खड़ा कर दिया जाता है। जो डायलॉग्स हैं गांधी और गोडसे के बीच में शुरुआती दौर के, वो सुन के तो मतलब दिमाग खराब हो जाता है।
आप देखिए, ये आश्चर्यजनक है कि जो नाटक है जिस पर ये फिल्म बनी है, Gandhi at Godse dot com, उसमें तो एक जगह विभाजन का सवाल आने पर गांधी सवाल पूछते हैं कि जो सावरकर खुद टू नेशन थियरी की बात करते थे, उनके शिष्य होकर तुम कैसे विभाजन पर मुझे दोषी ठहरा सकते हो। लेकिन ये सवाल फिल्म से गायब है।
जहां भी गांधी के बारे में थोड़ी सी अच्छी बात आती है, तुरंत एक ऐसा दृश्य दिखा दिया जाता है जिससे गांधी को विलेन बनाया जाए, जिसमें गोडसे फेमिनिस्ट भी बन जाता है। हम आगे बात करेंगे। इसके बाद कांग्रेस के डिसॉल्व करने के लिए एक मीटिंग होती दिखाई देती है, जिसमें गांधी ये प्रस्ताव करते हैं कि कांग्रेस को डिसॉल्व कर दिया जाए। मानो गांधी ने कांग्रेस को डिसॉल्व करने का प्रस्ताव 30 जनवरी 1948 यानी अपनी मृत्यु के बाद बनाया था। जो लोग इतिहास पढ़ते हैं वो लोग इतिहास जानते हैं और वो ये जानते हैं कि गांधी ने कांग्रेस को डिसॉल्व करने का प्रस्ताव बाकायदा लिखकर प्रसारित किया था एक तरफ। दूसरी तरफ वो नेहरू और पटेल से लगातार साथ मिलकर काम करने की बात कर रहे थे। जिस दिन उनकी हत्या हुई उसके ठीक पहले सरदार पटेल उनसे मिलने आए थे, लंबी बातचीत हुई थी और उस लंबी बातचीत को अगर आप देखेंगे, सब रिकॉर्डेड है, आप गांधी का कंप्लीट वर्क्स उठा के देख लीजिए, तो वो लगातार उनसे ये कह रहे हैं कि आप दोनों मिलकर सरकार चलाइए और एक सहमति बनाने जैसी बात कर रहे हैं। कांग्रेस को डिसॉल्व करने के उनके उनके प्रस्ताव को कुछ ऐसे दिखाया गया है जैसे गांधी चाहते हैं कांग्रेस रहे ही ना, जबकि सच्चाई यह है कि वो एक प्रस्ताव था जो डिस्कस हो चुका था, गांधी उससे पीछे हट चुके थे। दूसरी बात, इस पूरी बातचीत में सरदार पटेल और नेहरू को आमने सामने करके वो कहते हैं कि आप लोगों के बीच में भी तो इतनी असहमति है, जैसे वो ताने दे रहे हो, जबकि उन असहमतियों के बीच वो लगातार नेहरू और पटेल से बात कर रहे हैं, उन असहमतियों को दूर करने की बात कर रहे हैं, और असहमतियां तो उनकी भी थी।
कौन सा दौर रहा कांग्रेस का ऐसा जब असहमतियां नहीं रही? जो लोग कांग्रेस का इतिहास जानते हैं वो जानते हैं कि नरम दल गरम दल के बीच में ऐसी असहमति हुई थी कि पुणे में बाकायदा मंच पर पत्थर चले थे, गरम दल और नरम दल अलग हो गए थे। उसके बाद भी असहमतियां रही, लेकिन कांग्रेस का पूरा स्ट्रक्चर ऐसा था कि उन असहमतियों के बीच में कांग्रेस चलती रहती थी। और उस दृश्य को जितने गंदे तरीके से दिखाया गया है, जिसमें नेहरू और पटेल कहते हैं कि कार्य समिति में मामला जाएगा, वहां तय होगा, और गांधी उदास हो जाते हैं, जबकि सच्चाई यह है कि गांधी ने जीवन भर जो भी प्रस्ताव किए सभी कार्य समिति में गए और कार्य समिति से पास होने के बाद ही उन पर अमल हुआ। तो मान लीजिए एक मिनट के लिए कि यह दृश्य सच्चा भी होता तो भी गांधी खुद ही कहते कि इस प्रस्ताव को कार्य समिति में मैं लेके आ रहा हूं, वहां पर वोटिंग होगी और उससे तय होगा। विभाजन जैसा मामला जिस पर गांधी कभी नहीं राजी थे, वो भी तो कार्य समिति में ही तय हुआ था। कांग्रेस के सारे प्रस्ताव कार्य समिति में तय होते हैं, लोकतंत्र का यही तकाजा है, वर्किंग कमेटी बनती ही इसी के लिए है। लेकिन इस पूरे दृश्य का प्रयोग किया गया है नेहरू और पटेल को, सरदार पटेल और जवाहरलाल नेहरू को विलेन बनाने के लिए, और सरदार पटेल नेहरू को विलेन बनाने के लिए और भी बहुत कुछ किया गया। यहां से फिल्म आगे बढ़ती है। गांधी चले जाते हैं स्वराज के लिए, अपने ग्राम स्वराज के लिए एक गांव में जाते हैं। गांव में जाके अपनी कुटी बनाते हैं, वहां पर काम करना शुरू करते हैं। वहां गांधी को एक संविधानवादी से एक अहिंसक नक्सलवादी में परिवर्तित कर दिया गया। गांधी का पूरा जीवन, जिसके लिए उनकी आलोचनाएं भी बहुत सारे जो भगत सिंह और इस तरह के क्रांतिकारी हमारे रहे हैं वो करते हैं कि गांधी जीवन भर कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट रहे हैं, संविधान के अनुसार चलने वाले रहे हैं। उन्होंने जो सविनय सविनय अवज्ञा आंदोलन किए, सत्याग्रह किए, उसके बाद भी वो हमेशा संविधान की बात करने वालों में से रहे। लेकिन यहां क्या किया गया? एक तरफ गांधी को एक अहिंसक नक्सलवादी में बदल दिया गया है, दूसरी तरफ नेहरू, सरदार पटेल जवा और मौलाना आजाद और बाकी सारे जो लोग हैं उनको अजीबो गरीब बना दिया गया। ऐसा लगता है कि नेहरू की अपनी कोई दृष्टि ही नहीं थी। भारत की आजादी के बाद नेहरू कुछ कर ही नहीं रहे थे, सारा कुछ अपने आप हो रहा था, जो था सब गड़बड़ था। और उसमें गांधी जो हैं वो जो आंदोलन चला रहे थे वो आंदोलन लगभग हिंसक के पास पहुंचने वाला था। एक पटवारी है जो किसी गरीब की बच्ची के साथ जबरदस्ती करने वाला है। गांधी अपनी पूरी टीम लेकर पहुंचते हैं और उसको रोकते हैं, यहां तक तो ठीक है, लेकिन फिर बताया जाता है कि गांधी की अपनी पुलिस है, गांधी की अपनी अदालत है। ये पूरा जो नक्सलवादी तरीका है जिसमें उनकी अपनी पुलिस होती है, उनकी अपनी अदालत होती है, उसमें फैसला दिया जाता है। असगर वजाहत साहब ने, जो खुद एक कम्युनिस्ट हैं, हो सकता है उनको वो तरीका अच्छा लगता हो, ये सारा कुछ उठाकर उन्होंने गांधी के अंदर डाल दिया है। अगर हम कल्पना कर ही लें कि गांधी उस समय होते तो वो क्या करते, तो गांधी अगर उस समय होते तो कानूनन सजा दिलवाने की कोशिश करते। गांधी अगर उस समय होते तो ऐसी चीजों के खिलाफ सत्याग्रह करते। गांधी मशाल लेकर कोई रेस्ट हाउस घेरने वालों में से नहीं थे। गांधी का पूरा आंदोलन आप उठाकर देख लीजिए। और नेहरू अगर ये सुनते तो क्या करते? नेहरू अगर ये सुनते तो कड़ी से कड़ी सजा देते। नेहरू का जीवन गवाह है, पचास एग्जाम्पल मैं यहां पर आपको बता सकता हूं। लेकिन इस पूरी फिल्म में चूंकि गांधी को जेल में भेजना था जी, इसके बाद गांधी जी को देशद्रोह के आरोप में जेल हो जाती है और उस जेल की सजा अप्रूव कौन करता है? जवाहरलाल नेहरू। यानी हमारे असगर वजाहत ने गांधी और नेहरू को सामने खड़ा कर दिया और दोनों की आपस में लड़ाई लड़वा दी और नेहरू से गांधी को जेल भिजवा दिया। जो नेहरू खुद को गांधी का शिष्य जीवन भर कहते रहे, जो नेहरू गांधी की जिद के आगे झुकते रहे, जिस नेहरू ने अपने पिता से ज्यादा गांधी को मान लिया, जिस पटेल ने गांधी को हमेशा अपने पिता की तरह देखा, उस नेहरू और पटेल के राज में गांधी को जेल भिजवा देते हैं असगर वजाहत। ये भ्रष्ट बुद्धि का उदाहरण नहीं है तो क्या है? और उसके बाद देखिए, उसके बाद गांधी कहते हैं कि मैं गोडसे के साथ ही रहूंगा, और वजाहत साहब अपनी कल्पना से गांधी को गोडसे के कमरे में पहुंचा देते हैं। गांधी और गोडसे को बराबर तो कर ही चुके हैं, ये वो मौका है जहां पर थोड़ा बहुत बैलेंस करने की कोशिश होती है। एक जगह वो कहता है कि मुसलमान जब हिंदुस्तान में आए तो यहां पे हिंसा शुरू हुई, वहां पर गांधी कहते हैं नहीं, सातवीं सदी के पहले भी भारत में हिंसा थी जब बौद्ध और जैन धर्म ने जगह बनाई। एक जगह और ऐसी ही कोई बात है, एक आध जगह बैलेंस करते हैं, लेकिन डोमिनेट हमेशा गोडसे को कराते हैं, इस हद तक कराते हैं कि एक लड़की है जो उनकी शिष्या बनी है, और आप जानते हैं गांधी के आश्रम का नियम था कि विवाह नहीं कर सकते थे। उस दृश्य को लेकर, मतलब महिला जेल वहां अलग नहीं थी, गोडसे आराम से उस महिला के पास पहुंच जाता है, उससे बात करता है, उसकी मां से बात करता है, उसके आके गांधी से सवाल करता है। अगर थोड़ा सा इतिहास पढ़ लिया होता असगर वजाहत साहब ने तो वो जानते कि गोडसे जो था वो महिलाओं से इस कदर भागता था कि एक बार वो हॉस्पिटलाइज हुआ और सुबह जब उसका होश आया और उसने देखा चारों तरफ नर्सें हैं तो वो भाग गया।
उसने खुद तो शादी की नहीं थी, लेकिन वो महिलाओं का हृदय जानता है। वो जिस राष्ट्रीय स्वयंसेवक संगठन का सदस्य था उसमें महिलाओं की एंट्री भी नहीं थी, लेकिन वो आरएसएस को जानता, वो महिलाओं का दिल जानता है, गांधी नहीं जानते हैं। और छोड़िए, कस्तूरबा को भी सपने में लाया तो वो सिर्फ गांधी से सवाल पूछती हैं, और इतने सवाल पूछती हैं, उतने ही सवाल पूछती हैं जितने व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में पूछे जाते हैं। यानी पटेल को अधिक वोट मिला था लेकिन नेहरू को आपने प्रधानमंत्री बनवाया, गांधी चुप हैं उस पर, जबकि गांधी इसका जवाब 20 बार दे चुके हैं। गांधी ने बाकायदा बताया था कि नेहरू के चयन का कारण क्या था, क्यों उन्होंने नेहरू को चुना था, क्योंकि पटेल की उम्र काफी हो रही थी और सब जानते हैं कि 1949 में तो उनकी डेथ हो जाती है, और नेहरू अपेक्षाकृत युवा थे, क्योंकि नए आदा आजाद हुए देश में एक ऐसे व्यक्ति की जरूरत थी जो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को जानता हो, और भी बहुत सारी बातें हैं। लेकिन असगर वजाहत की फिल्म में गांधी चुप हैं। यहां तक कि कस्तूरबा कह डालती हैं कि आप डरते हैं सुभाष बोस और डॉक्टर अंबेडकर से, गांधी डरते थे। जिन्होंने गांधी को पढ़ा है, जो गांधी को जानते हैं, वो जानते हैं कि गांधी के अंदर कुछ अगर एक चीज नहीं थी तो वो डर नहीं था। सुभाष बाबू वाले पूरे प्रकरण पे मैंने पिछला वीडियो बनाया था। सुभाष बाबू अध्यक्ष बने थे, गांधी ने उसको अपनी हार कहा था। कहा नहीं होता है, कहा पक्ष नहीं होते हैं। लेकिन उसके बाद अगर सुभाष बाबू को अपना अध्यक्ष पद छोड़ना पड़ा तो वो इस कारण से छोड़ना पड़ा क्योंकि पूरी की पूरी कार्यकारिणी जिसके नेता पटेल और बाकी लोग थे वो उनके खिलाफ थी। उस पर मैं लंबी बात कर चुका हूं। अंबेडकर से डर की कौन सी बात थी? पूना पैक्ट की बात थी। पूना पैक्ट में मैं बहुत सारी बात कर चुका हूं। उसमें डर का कौन सा मामला था? गांधी ने तो नेहरू पर दबाव डालकर संविधान सभा की जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी उसका चेयरपर्सन बनवाया था डॉक्टर अंबेडकर को। इसमें डर वाला कौन सा मामला आ गया था? कौन सी ऐसी जगह थी जहां डॉक्टर अंबेडकर चुनावी सफलता में या कांग्रेस के अंदर, वो तो कांग्रेस में कभी रहे ही नहीं, लेकिन कस्तूरबा आती हैं तो ये कहने के लिए। इसी बीच में एक डायलॉग है, जब पटेल और नेहरू का सवाल गोडसे करता है गांधी से, तो जानते हैं क्या कहता है? जवाहरलाल नेहरू का नाम आने पर वो कहता है कि वो कौन है, तुम्हारा क्या नाम है उसका जो तुम्हारा बहुत करीबी है? और गांधी कहते हैं जवाहर, यानी गोडसे गांधी के तो बराबर हो गया, जवाहरलाल नेहरू से ऊपर हो गया। वो कहता है कि वो कौन है जो तुम्हारा बहुत करीबी है? क्या असगर वजाहत साहब या राजकुमार संतोषी साहब को यह नहीं पता है कि जब गांधी हत्या के लिए गोडसे निकला था तो वो नेहरू को भी मारना चाहता था। नेहरू बच गए, नेहरू को नहीं मार पाए ये लोग। और नेहरू के सामने क्या औकात थी गोडसे की? मैं तो पूछता हूं कांग्रेस के एक मामूली सिपाही के आगे गोडसे की क्या औकात थी? एक कल का लड़का जिसने आजादी की लड़ाई में कोई हिस्सा नहीं लिया, जिसकी एक ही खूबी थी कि सावरकर का वो भक्त था, सावरकर जो कहते थे वो करता था, जिसको कोई जानता भी नहीं था, अगर गांधी हत्या का यह प्रयास भी चूक गया होता तो गोडसे को कोई जानता भी नहीं। गोडसे जिसकी एक ही पहचान है कि वो गांधी का हत्यारा है, उसको आप सरदार पटेल, जवाहरलाल नेहरू, मौलाना आजाद सबसे बड़ा बना देते हैं व्हाट्सएप के सवालों से। आप गांधी और गोडसे को बराबर खड़ा कर देते हैं और सावरकर का नाम लेने की हिम्मत नहीं कर पाते हैं। आप दस बार कहलवाते हैं कि पाकिस्तान में हिंदू औरतों को मारा जा रहा था, हिंदुओं को मारा जा रहा था, उनका घर छीना जा रहा था, लेकिन एक बार नहीं कहलवा पाते कि यही सारा कुछ हिंदुस्तान में भी तो हो रहा था मुसलमानों के खिलाफ। गांधी विभाजन के बारे में बात करते हुए रोने लगते हैं, कहते हैं कि मेरे तो कोई सुन ही नहीं रहा था। हाँ, गांधी कहते हैं मेरे तो कोई सुन नहीं रहा था, लेकिन वो गोडसे के सामने नहीं कहते, वो अपने लोगों के सामने कह रहे थे। आप दयनीय दिखा देते हैं महात्मा गांधी को। आप, आपकी हालत यह है कि आप व्हाट्सएप से आए हर फॉरवर्ड को सच मानकर अपने फिल्म में यूज कर लेते हैं और उस पर गांधी को चुप करा देते हैं। आप पटेल और नेहरू के मामले में गांधी को चुप करा देते हैं। इसका संदेश क्या है कि गांधी की गलती थी जिसका उनके पास कोई जवाब नहीं था। आप चुप करा देते हैं सुभाष के मामले पे, यानी गांधी की गलती थी, उनके पास कोई जवाब नहीं था। आप मनुबेन और बाकी सारे सबका जो है अत्याचारी बता देते हैं गांधी को, और गांधी के पास उसका कोई जवाब नहीं होता है। गांधी ने एक एक चीज का डिटेल में जवाब दिया। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि गांधी से गलतियां नहीं हुई हैं, सबसे गलतियां हुई हैं, लेकिन गोडसे और विनायक दामोदर सावरकर की गलतियों के सामने वो जीरो से भी छोटी हैं। आप सावरकर का नाम तक नहीं लेते हैं क्योंकि आप डरते हैं। आप गोडसे के सामने बार बार गांधी को छोटा करते हैं ताकि सत्ता खुश हो जाए। मुझे याद आता है कि नरोत्तम मिश्रा ने अभी हाल में कहा था कुछ दिनों पहले कि यहां जो शूटिंग हो उसमें जो स्क्रिप्ट हो एक बार हमें दिखा ली जाए, हम जब स्क्रिप्ट अप्रूव करेंगे उसके बाद शूटिंग हो। ऐसा लगता है कि राजकुमार संतोषी और असगर वजाहत ने स्क्रिप्ट पहले नरोत्तम मिश्रा से अप्रूव करा ली है। अब मध्य प्रदेश में शूटिंग की है, मध्य प्रदेश के पर्यटन विभाग से या कहीं से इनको सहायता मिली है तो उनको थैंक यू तो बोला ही है, फिल्म के पहले थैंक यू बोला है, ठीक है, लेकिन इस तरह की फिल्म बनाकर थैंक यू बोलना तो भयानक था। और कैसे कैसे सवाल पर गांधी को चुप कराया गया। वंदे मातरम के सवाल पे गांधी को चुप कराया गया। यह कहा गया कि आपने वंदे मातरम बंद करवा दिया, क्या यह सच है? बिल्कुल झूठ है। वंदे मातरम का जब मामला आया कि वंदे मातरम जो है वो उससे मुसलमान कुछ नाराज हो रहे हैं, तो गांधी ने उसको भेज दिया टैगोर के पास। सुभाष बाबू और टैगोर से कहा कि आप लोग मिलकर फैसला कर लीजिए। टैगोर ने बाकायदा लिखा सुभाष बाबू को पत्र में कि इसका पहला पैरा जो है वो गाया जाना चाहिए, बाकी पैरा ना गाया जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता। और उन्होंने कहा कि आनंद मठ चूंकि अंग्रेजों और हिंदुओं, अंग्रेजों और भारतीयों के बीच का युद्ध नहीं, हिंदू और मुसलमानों के बीच का युद्ध है, तो जो बात का हिस्सा है वो मुसलमानों को बुरा लग सकता है। पूरे देश को एक रखने की भावना से पहला जो पैरा है वो गाया जाना चाहिए, और पहला पैरा गाया जाना कभी बंद नहीं हुआ।
गांधी के पास ये जवाब नहीं था। गांधी, जो मैं जानता हूं, जो इतिहास की किताबें जानती हैं, वो गांधी नहीं जानते थे। असल में असगर वजाहत नहीं जानते हैं, संतोषी साहब नहीं जानते हैं, या फिर जानते हैं और जानबूझकर छुपाना चाहते हैं क्योंकि उनको गोडसे को हीरो बनाना है। आप गोडसे के सामने गांधी को चुप करा देते हैं। गांधी जो माउंटबेटन के सामने नहीं चुप हुए, गांधी जो इंग्लैंड की महारानी के सामने नहीं चुप हुए, गांधी जो दुनिया के किसी भी इंटेलेक्चुअल के सामने नहीं चुप हुए, गांधी जो दुनिया के किसी बादशाह के आगे नहीं चुप हुए, मुसोलिनी के आगे नहीं चुप हुए, वो गोडसे के आगे चुप हो जाएंगे। ऐसा केवल उस आदमी की कल्पना में हो सकता है जो इतिहास से या तो शून्य हो और या फिर पतित हो गया हो, या फिर खुद सावरकर की तरह गोडसे की तरह सोचना शुरू कर चुका हो। सावरकर ने एक जगह लिखा था अपने भाई को पत्र में कि हमारा समय जो है वो सावरकर युग की तरह जाना जाएगा। सच्चाई यह है कि वो समय गांधी युग की तरह जाना जाता है। सावरकर सोचते रह गए कि उनको अपने समय का सबसे महान आदमी माना जाए। गांधी ने कभी सोचा नहीं, लेकिन केवल हिंदुस्तान ने नहीं, सारी दुनिया ने उनको महान आदमी माना। और आज हिंदी का एक लेखक, हिंदी का एक वामपंथी लेखक और एक बाजारू फिल्मकार मिलकर गांधी को गोडसे के बराबर कर दे रहे हैं। आप गोडसे को इतना महान बना दे रहे हैं। ठीक है, ये आपका एक तर्क हो सकता है कि उसका हृदय परिवर्तन हो जाता है और अंत में गांधी की जब हत्या होती है तो वो बचा लेता है। लेकिन यहां पर एक कहानी सुना के मैं अपनी बात खत्म करूंगा आपको। जब गांधी की हत्या हो गई, उसके बाद गांधी जी के पुत्र ने गोडसे से मिलने की इच्छा जताई और गोडसे को एक पत्र लिखा। उस पत्र का जवाब पढ़ लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा कि गोडसे के अंदर कितना अच्छा मनुष्य था और कितना बुरा मनुष्य था। मतलब यहां तो यह है कि गोडसे ने हत्या की, उसके बाद दिखाया गया कि उसने हाथ खड़े कर दिए। सच्चाई यह है कि उसने भागने की कोशिश की। जब उसको गिरफ्तार किया गया तो उसने अपना नाम गलत बताया, उसने अपनी उम्र गलत बताई, जिस पर एक विद्वान ने लिखा है कि प्रकृति से ही वह झूठा है। जो उनके बेटे ने पत्र लिखा था और मिलने की बात की थी, जब उन पत्रों को सरदार पटेल ने पढ़ा, नेहरू के पास बात आई, नेहरू ने कहा इसको गृह मंत्री देखेंगे, उन्होंने सरदार पटेल को बढ़ा दिया। सरदार पटेल ने जब उन पत्रों को पढ़ा तो कहा कि मिलने की इजाजत हम बिल्कुल नहीं दे सकते, क्योंकि ये आदमी जो है बेहद शातिर है, इसको अपने किए का कोई अफसोस नहीं है, और अगर गांधी के पुत्र गोडसे से मिलते हैं तो गोडसे को हीरो बनने में सहायता मिलेगी। यही नहीं, कुछ गांधीवादियों ने मांग की कि फांसी की सजा उसकी माफ कर दिया जाए क्योंकि गांधी फांसी की सजा के खिलाफ थे। तब भी सरदार पटेल ने यही कहा कि माफ की जा सकती थी सजा अगर उसको अपने किए का अफसोस होता। और हृदय बदलने की एक और बात, मदन लाल पाहवा का मैंने नाम लिया था जिसने 20 January को गांधी के ऊपर बम फेंका था।
रिहा होने के बाद आजीवन कारावास हुआ था। जब वो रिहा हुआ तो आउटलुक की एक पत्रकार उसके पास गई और उन्होंने उससे बात की। उस बात में उस आदमी ने कहा कि मुझे एक ही अफसोस है जिंदगी में कि मैं गांधी हत्या में नाकामयाब रहा। ऐसे लोगों के हृदय परिवर्तन की बात कर रहे हैं, फांसीवादियों के हृदय परिवर्तन की बात कर रहे हैं असगर वजाहत और राजकुमार संतोषी। ऐसे लोगों को गांधी के समकक्ष खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं राजकुमार संतोषी और असगर वजाहत। दक्षिण पंथ की सेवा करना किसी का भी चयन हो सकता है, लेकिन इतिहास के साथ खेलने की इजाजत तो नहीं है। और इसीलिए भले असगर साहब कितने भी वरिष्ठ हों, भले जीवन भर मैंने उनका सम्मान किया है, लेकिन आज इस वीडियो के अंत में उनके लिए मैं कह रहा हूं, धिक्कार है आपकी लेखनी पर जो इस तरह का प्रदूषित विषाक्त इतिहास सामने करती है और एक खलनायक को, एक हत्यारे को नायक बनाने का प्रयास करती है। धिक्कार है।